जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार DJ sir classes. I hope आप सब बढ़िया होंगे, कुशल मंगल होंगे और जो है अपने गवर्नमेंट जॉब की तैयारी को आपके आगे बढ़ा रहे होंगे। क्राउल समझते हो? नहीं समझते? देखो क्या होता है, जैसे कि मगरमच्छ होता है, है ना, मगरमच्छ हुआ, घड़ियाल हुए, ये जो ऐसे रेंगने वाले जीव होते हैं ना, ये आपके पास क्या एक ही जगह पे ऐसे घूमना चालू कर देते हैं, है ना, इसको बोलते हैं Crawling करना, है ना। जैसे क्रोकोडाइल जो है वो क्राउल करता है, Crawling करता है, तो एक जगह पे आपके जैसे कोई भी शिकार को पकड़ेगा, अब शिकार को पकड़ लिया, अब उसको क्या करना है, उसको तोड़ना है, तो कैसे तोड़ेगा, ऐसे तोड़ेगा तो नहीं टूट पाएगा, तो पहले क्या करेगा, एक जगह पे क्राउल करेगा, क्राउल करेगा तो वो बिल्कुल कस जाएगा ऐसे, और फिर पकड़ के खींचेगा तो वो ऐसे करता है ना। कोई भी हड्डी तोड़नी होती है तो पानी के अंदर हड्डी तोड़नी है मगर, मगरमच्छ को, तो कैसे तोड़ेगा वो, अब हड्डी को पकड़ के ऐसे तो नहीं तोड़ सकता ना, सबसे पहले ऐसे पकड़ेगा बहुत तेज और फिर घुमा देगा, घुमाते से हड्डियां टूट जाएगी और टूटते से फिर उसके बाद खींच के, है ना, जैसे उसको लग गया कि हाँ अब हड्डी बिल्कुल क्रैक हो चुकी है, अब बांस को मैं ताकत से खींच सकता हूँ, तो क्राउल। तो दिस इज द क्राउल। अभी आप देखना Crawling जो है वो बेसिकली क्या है कि इंडक्शन मशीन में जैसी आप आपूर्ति हटाओगे, आपूर्ति हटाने के बाद मशीन रुक जाना चाहिए, यस और नो, रुक जाना चाहिए। लेकिन अगर फिर भी मशीन धीरे धीरे घूमती रहे अपनी सिंक्रोनस स्पीड के एक बटा सातवें भाग पर, वन सेवेंथ पोर्शन पर, तो इस दोष को हम क्या बोलेंगे, Crawling दोष कहते हैं। बेसिकली ऐसा होना नहीं चाहिए। आप खुद सोचो यार कि आपने फैन बंद कर दिया और फैन बंद कर कर आप जा रहे हो, है ना, अचानक आपको कमरे के अंदर आ, कुछ काम याद आया और फिर उसके बाद आप कुछ काम करने लग जाते हो और फिर आप नोटिस करते हो कि आपने पंखा बंद कर दिया था लेकिन पंखा अभी भी धीरे धीरे घूम रहा है, है ना। अब बताओ आप क्या करोगे? बोले सर हम कुछ भी नहीं करेंगे, हम भग जाएंगे कमरे से। <laughs> हम कमरे से भग जाएंगे क्योंकि सब स्विच तो बंद कर दिया ना, आपने स्विच बंद कर दिया था, लेकिन फिर भी आपके क्या है, सप्लाई जो है लगातार चल रही है। तो इसका मतलब क्या है, <laughs> फिर आप कमरे से भग जाओगे कि यार ऐसा कैसे। आपको सोचना यार आपने स्विच बंद कर दिया, स्विच बंद किया और फिर आप कमरे बंद भी हो गया वो, फिर आप कमरे में कुछ देर रुके कुछ ना कुछ काम करने के लिए और अचानक स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है, या फ्लिकरिंग करने लग जाएगा <laughs> जैसे हॉरर मूवीज में नहीं होता है क्या, है ना। चलो खैर कोई बात नहीं, आपने दोबारा बंद किया, वो बंद हो गया दोबारा, फिर दोबारा वो आपके पास चल जाता है, है ना। तो आप क्या करोगे, उस बल्ब को ठीक करोगे या भगोगे? <laughs> बोले भग जाएंगे गुरुजी यार, है ना, हम कोई पिक्चर थोड़ी बना रहे हैं जो वहीं खड़े रहेंगे, है ना। सिनेमा के अंदर तो सिनेमा दिखाना होता है, इसलिए वो बिल्कुल कैरेक्टर को भी रखते हैं कि हिट हलना हिलना नहीं जब तो भूत नहीं आएगा आपको, है ना। हम भूत का इंतजार नहीं करेंगे, हम भग जाएंगे वहां से। तो अभी आप देखना, अभी क्राउल बेसिकली यही है। क्राउल में क्या होता है कि मशीन फिर भी, है ना, आपके क्या है अपनी वन सेवेंथ स्पीड पर, मतलब सिंक्रोनस स्पीड के वन सेवेंथ पोर्शन पे घूमती रहती है, इसे क्राउल दोष कहते हैं। चलो तो अभी आपके पास क्या है, हम बात करते हैं Crawling.
Crawling, क्राउल, है ना। तो इंडक्शन मशीन के रोटर का आपूर्ति विहीन अवस्था में, है ना, हम क्या बोलेंगे आपके induction motor, induction motor, induction motor के रोटर का आपूर्ति विहीन अवस्था में, आपूर्ति विहीन विहीन अवस्था में, अवस्था में, तो induction motor के रोटर का आपूर्ति विहीन अवस्था में अपनी सिंक्रोनस गति, अपनी सिंक्रोनस गति, सिंक्रोनस सिंक्रोनस गति के एक बटा सात भाग पर घूमना, भाग पर धीरे धीरे घूमना, धीरे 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 घूमना, धीरे धीरे घूमना, धीरे धीरे घूमना आपके Crawling दोष कहलाता है, है ना। Crawling, Crawling दोष कहलाता है, Crawling दोष कहलाता है। तो हम क्या कह सकते हैं, induction motor के रोटर का आपूर्ति विहीन अवस्था में, है ना, आपूर्ति विहीन अवस्था में, ठीक है, आ, अपनी सिंक्रोनस गति, तो ये आपके पास क्या हो गया, सिंक्रोनस गति के एक बटा सात भाग पर घूमना। यार ये भी याद याद रखना, वन बाई सेवन आपके पास स्पीड, एक बटा सात भाग पर धीरे धीरे घूमना Crawling दोष कहलाता है, है ना। तो अभी आप देखो पहला पॉइंट आपको क्लियर हो गया कि बेसिकली क्राउल होता क्या है। यहां पर आपसे जानकारी मांगेगा कि Crawling बेसिकली है क्या चीज, तो आप बताना Crawling का मतलब ये होता है, है ना। अब आप बताओ अगर ये ऐसा कर रही है तो क्यों कर रही है? ये बेसिकली आपके हार्मोनिक्स के कारण कर रही है। हार्मोनिक्स मतलब होता है व्यवधान। हार्मोनिक्स क्या होता है हमारा? व्यवधान। अच्छा, हार्मोनिक्स मतलब व्यवधान का मतलब समझना, जैसे कि मान लो आप कोई भी गाना सुन रहे हो, ठीक है ना, आपको बहुत अच्छा लग रहा है, आप गाना सुन रहे हो, बगल में आपके आपके दोस्त उस गाने को गा रहे हैं, आप क्या बोलोगे, यार चुपचाप हो जाओ ना यार। अभी सपोज मान लो मैं लेक्चर सुना रहा हूँ आपको, मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, अभी आपका दोस्त आगे से आए कुछ बता रहा है आपको, है ना, अभी देखिए, अभी देखिए ऐसा, फिर ऐसे ऐसे ऐसे, मतलब अपने ज्ञान पेल रहा है।
आप उससे क्या बोलोगे कि भाई मैं तेरे को सुन लूंगा, कमरे पे अपन डिस्कस कर लेंगे, अभी फिलहाल के लिए शांत हो जा, क्योंकि अभी फिलहाल तू मुझे इरिटेट कर रहा है, परेशान कर रहा है, है ना, तू मेरे लिए एक तरीके का व्यवधान है, डिस्टर्बेंस है, है ना, हार्मोनिक्स है। तो ये बेसिकली क्या होगा, हार्मोनिक्स। अभी आप समझना, जैसे कि मान लो ये आपके फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है, ये आपके सप्लाई फ्रीक्वेंसी है, इस सप्लाई फ्रीक्वेंसी इस तरीके से आपका चल रहा है, है ना, ये इसी तरीके से होता है ना आपका सप्लाई फ्रीक्वेंसी। ये आपके पास ओमेगा टी है, है ना, और ये आपके पास कोई सिग्नल है, है ना, ये आपके पास कोई सोर्स है, ठीक है। अब देखना मैंने क्या किया यार आपके साथ, मैंने आपके साथ किया कि यहां पर एक आपके पास क्या है और मैं सिग्नल दे रहा हूं, बड़ा लाइट सिग्नल दे रहा हूं आपको, है ना, इतना स्ट्रॉन्ग सिग्नल नहीं है, लेकिन पता है क्या है, जैसे कि वो सिग्नल ये चल रहा है, मतलब साथ में ही है, ये देखो हमारे आपके पास के साथ है ना, तो ये तो आपके पास है आ, मुख्य सिग्नल है, है ना, ये तो आपके पास जो है ये वाला जो सिग्नल है, ये वाला सिग्नल, इसे मैं क्या बोलूंगा, ये फंडामेंटल आपके पास वेव है। ये जो दिख रहा है ना, ये ये आपको जो नजर आ रहा है, इसको हम बोलते हैं आपके पास ए, और ये जो है ये आपके पास है बी, ये आपके पास क्या है बी, ठीक है, ये आपके पास क्या है ए, और ये आपके पास है बी। हम्म, तो देखो ए जो है वो बेसिकली क्या है, ए जो है वो आपके पास है फंडामेंटल वेव, आधारभूत तरंग बोल सकते हैं हिंदी में इसको, इंग्लिश में बोलेंगे आपके फंडामेंटल वेव फॉर्म, है ना, ये आपके आधारभूत तरंग है, आधारभूत आधार आधारभूत आपके पास क्या है, तरंग है, है ना, फंडामेंटल वेव जिसको कि हम कहेंगे। तो ये आपके पास क्या है, फंडामेंटल फंडामेंटल वेव फॉर्म, ये fundamental wave form, clear. B basically क्या है, बोले बी भाई साहब कुछ भी नहीं है, बी वो है जो डिस्टोर्शन है, जो परेशान कर रहा है, है ना। तो बी क्या है, बोले बी हमारे पास क्या है, आपके पास क्या है, वेव फॉर्म हार्मोनिक्स है। तो बी जो है, बी को हम क्या बोलेंगे, व्यवधान, है ना, बी हमारे लिए क्या है, व्यवधान तरंग है। तो व्यवधान, व्यवधान तरंग है। बी जो है वो क्या है आपके पास, व्यवधान तरंग है, है ना, इसको हम बोलते हैं हार्मोनिक्स। क्या बोलेंगे इसको हम, हार्मोनिक्स बोलेंगे। तो ये आपके पास क्या है, हार्मोनिक्स, बी हमारे लिए क्या है, हार्मोनिक्स है। तो अभी आपको समझ में आ गया हो कि हार्मोनिक्स है। अब देखना, हम बात कर रहे हैं कि भाई आपका जो क्राउल है वो क्राउल किसके कारण पैदा हो रहा है, तो हम बोलेंगे क्राउल जो है वो आपके पास क्या है, थर्ड फिफ्थ सेवेंथ हार्मोनिक्स के कारण पैदा होता है, है ना। तो ये बेसिकली क्या है, एक तो आपके पास होता है इवन, एक होता है ऑड, है ना। तो ये आपके ऑड हार्मोनिक्स है। तो हम क्या कह सकते हैं, हम कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि क्राउल दोष, क्या बोल सकते हैं हम, क्राउल आपके पास क्या है, क्राउल दोष, क्राउल दोष third, third comma fifth comma seventh, है ना। क्राउल दोष third comma fifth comma seventh harmonics, है ना, हार्मोनिक्स, हार्मोनिक्स, ठीक है ना। तो क्राउल दोष third comma fifth comma seventh dot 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 harmonics, ठीक है ना। अभी मैं स्लैश करके एक दूसरा नाम लिख दूं इसके लिए, स्लैश करके दूसरा नाम लिख दूं। अब मुझे एक बात बताओ, तीन पांच सात ये आपके पास इवन है या ओड है? हाँ ऑड है ना भाई मेरे, है ना। तो आपके पास क्या है, ओड। तो इससे हम क्या बोलेंगे, आपके पास odd harmonics, odd harmonics, odd harmonics, है ना। तो बेसिकली आपके पास के क्राउल दोष जो है वो third comma fifth comma seventh harmonics that odd harmonics के कारण उत्पन्न होता है, है ना, के कारण उत्पन्न होता है, के कारण, के कारण उत्पन्न होता है, उत्पन्न होता है, ठीक है ना। तो बेसिकली आपके जो क्राउल दोष है वो third fifth seventh harmonics that odd harmonics के कारण उत्पन्न होता है, ठीक है ना। अभी आपको एक बात तो समझ में आ गई होगी यार कि अगर इसके कारण पैदा हो रहा है ना तो फिर आपके पास क्या, इसको अगर हटा देंगे ना तो फिर ये दोष जो है वो खत्म हो जाएगा। लेकिन आप बताओ यार, एक सस्ती मशीन के लिए एक महंगा आपके अरेंजमेंट लगाना कहाँ तक की वो बात है। तो जब तक क्राउल प्रोमिनेंट नहीं होता तब तक हम उसको नजरअंदाज करते हैं। जब ये क्राउल आपके क्या है प्रोमिनेंट होता है तो फिर हम उस पर आपके पास क्या है ध्यान देते हैं। समझ रहे हो ना बात को, क्या कह रहा हूं? हम्म, बहुत ज्यादा प्रिसाइज मशीन है ना, तो वहां तो हम कोशिश करेंगे इसको हटाने की, ठीक है ना। बहुत प्रिसीजन आपके पास क्या है एप्लीकेशन है, जैसे कि मान लो फार्मा इंडस्ट्री के अंदर भी इतने आरपीएम पर घूमना है और जैसे ही बंद करें वैसे ही रुकना है, इसके बाद नहीं घुमाना है इसको, ऐसे घुमाते से ही दिक्कत आ जाएगी इसके अंदर। तो बहुत प्रिसाइज इक्विपमेंट्स है। तो इस तरीके के प्रिसाइज एप्लीकेशन होंगे ना तो वहां तो हम इसको ध्यान में रखेंगे। लेकिन नॉर्मली तुम्हारे वर्कशॉप में मशीन घूम रही है, थोड़ी देर घूम भी लेगी ज्यादा तो क्या फर्क पड़ता है, है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। तो वहां पर हम ध्यान रखेंगे। तो अभी आप क्या है, इस चीज को हटाओ, ऑटोमेटिकली आपके पास क्या होगी, हार्मोनिक्स हट जाएगी। तो हम क्या कर सकते हैं, ऑड हार्मोनिक्स को रिमूव करके क्राउल दोष को आपके दूर किया जा सकता है। अगर हम निवारण की बात करें तो ये अभी क्या लिख रहे थे अपन, निवारण लिख रहे थे, क्या लिख रहे थे ऊपर, क्या लिखा अपन ने, कुछ लिखा क्या, हेडिंग डाला नहीं लिखा ना, हाँ ठीक है चलो, ये उतार लिया आपने, यहां तक उतार लिया, यहां तक चीज क्लियर है। अब आपको देखो समस्या पता है, समस्या किस कारण पैदा हुई ये पता है, है ना। अब बस इसको हटा दो आप। अभी आप देखना यार, ये ये बेसिकली फंडामेंटल वेव के साथ होती है। देखो फंडामेंटल वेवफॉर्म जो हमारी होती है ना, जिस जिसका हम इस्तेमाल कर रहे हैं, उसके साथ आपके पास क्या है, इस तरीके के व्यवधान चलते रहते हैं। अभी जब तक ये व्यवधान आपको परेशान नहीं करते तब तक तो ये व्यवधान है ही नहीं, लेकिन जब आपको परेशान करते हैं तब हो जाता है। कई बार नहीं होता कि आपके आसपास बहुत कुछ है लेकिन आपको नजर नहीं आता। जब आपको नजर नहीं आता तब तक कोई परेशानी नहीं है, तब तक आप कहते हो अरे भाई साहब भूत, अरे कुछ नहीं यार, सब कहने सुनने वाली बातें हैं, तो किसी को किसी ने भूत देखा है क्या, है ना, कुछ नहीं होते भाई साहब, मैंने ऐसा कर दिया, मैंने वैसे कर दिया, सत्रह बातें हो जाती है। लेकिन जब सामने आता है ना और जब दिखाई दे जाता है तो आप लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर पाते, और लोग फिर आपके बारे में वही सोच रहे होते हैं जो आप पहले दूसरे लोगों के बारे में सोच रहे होते हैं। तो ऐसा नहीं है यार, जो आपने नहीं देखा वो नहीं होता, है ना, ऐसा कभी नहीं होता। तो जो चीजें हैं वो चीजें हैं, है ना, जब आपको सामने आ जाएगी, जब आप देख लोगे, है ना, तब ऑटोमेटिकली विश्वास करना चालू कर दोगे। जब तक आपने नहीं देखा, आपने उनके प्रभावों को अनुभव नहीं किया, तब तक कोई दिक्कत ही नहीं है, तब तक बहुत बढ़िया चल रहा है। लेकिन जिन लोगों ने उनके प्रभावों को अनुभव किया है, जिन्होंने उनके साथ आपके क्या है बुरे अनुभव फील किए हैं, जिनके सामने वे साक्षात आ चुके हैं, है ना, जिनकी नजरें देख सकते, अभी देखो अंधेरे में नजर आता है क्या, आता है नहीं अंधेरे में नजर? कौन कहता है अंधेरे में नजर नहीं आता? जानवरों को अंधेरे में नजर आता है, बड़े क्लियर देखते हैं, उनके पास जो नजर है वो, अभी कुत्ते को देख लो, उसे ऐसी चीजें नजर आती जो आपको नजर नहीं आएगी। पहले ऐसी चीजों को सुन लेता है, आभास हो जाता है। अभी मैं बोलूं यार आपके तीन किलोमीटर दूर से गंध, तो तीन किलोमीटर दूर से गंध बोले नहीं आती, इंसान बोलेगा नहीं आती, लेकिन वही जानवर बोलता है कितनी मस्त गंध आ रही है, <laughs> और वो भगता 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 उस गंध के पीछे चल जाता है, बिल्कुल पॉइंट पे जहां वो बहुत तेज होती है वहां पहुंच जाता है, है ना। तो ऐसा नहीं है। तो अभी हम क्या कह सकते हैं, अगर निवारण की बात करें ना हम, अगर हम इसके निवारण की बात करें तो निवारण में हम क्या बोल सकते हैं, अगर मैं आपके पास क्या है निवारण की बात करूं तो निवारण में आप क्या बोल सकते हो, निवारण में आप बहुत सिंपल सी बात बोल सकते हो भैया, ये आपके पास जो ओड हार्मोनिक्स है, है ना, को आपके पास फिल्टर करके, तो हम बोल सकते हैं third, third comma fifth, fifth comma seventh, seventh dot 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 harmonics harmonics slash odd harmonics, है ना, ऑड हार्मोनिक्स, हार्मोनिक्स को फिल्टर करके, फिल्टर करके इस दोष को दूर किया जा सकता है, इस दोष को दूर किया जा सकता है, दूर किया जा सकता है। क्लियर? ये आपके पास क्या हो जाएगा, क्राउल हो जाएगा, है ना। क्लियर है बात? तो अभी Crawling कंप्लीट हो गई। देखो, और अगर आज की क्लास में आप अभी तक बने हुए हो और क्लास आपको अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचना बहुत जरूरी है। आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बातें हम अगली क्लास में करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, पढ़िएगा और हाँ, याद जरूर करिएगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।